Hello everyone, I hope you all are doing great. मैं हूँ आस्ताजारिया और यहाँ पर हम constitutional amendments के बारे में बात करने वाले हैं. हमारा सम्विधान जो है वो लागू हुआ था 1950 में, 26 जन्वरी 1950. लेकिन उसके बाद जैसे जैसे society बदलती चली गए, समय की हिसाब से, जरूरत की हिसाब से, हमारे सम्विधान में भी कई बदलाव किये जाने लगे. तो उन्ही को हम पूरे देखने वाले हैं, शुरू से लेकर आखरी तक, फर्स्ट से लेकर जितने भी amendments, जितने भी संशोधन हमारे सम्विधान में किये गए हैं, उन सभी को हम यहाँ पर discuss करने वाले हैं, तो चलिए शुरुवात करते हैं बिना किसी देरी के. अगर आपने चानल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर दें, और हाँ, बेल आइकन जरूर दबाएं, ताकि आने वाली वीडियो की सभी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुँचें. सबसे पहला संशोधन 1951 में देखनी को मिला, यहाँ पर हमें पता है कि जो ओरीजिनल कॉंस्टिटूशन है, वहाँ पर आठ शेडियूल रखे गए थे, तो इसमें नाइन्थ शेडियूल यहाँ पर आड किया गया, जिसमें कि यह लैंड रिफॉर्म के बाद की गई है, औ किस बाट में आता है, आर्टिकल 19, पार्ट 3, तो फ्रीडम ऑफ स्पीच जो है, फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्स्प्रेशन और उसमें जो रिस्ट्रिक्शन है, उसके जो ग्राउन्स हैं, वो और जादा बड़े कर दिये गए, जिसमें बात की गई, पब्लिक ओर्डर को म लगाई जा सकती है, फंडमेंटल फ्रीडम ऑफ स्पीच और एक्स्प्रेशन में, यह बात की गई है, और यह जो रिस्ट्रिक्शन है, उसको रीजनेबल की भी कैटेगरी में, फॉर्स्ट कॉंस्टिटूशनल एमन्मेंट में रखा गया, इसके पहले यह नहीं था, ठीक ह अब यहां बात की गई है कि इने जुडिशियेबल इन नेजर बनाया गया, एमपावर किया गया स्टेट को कि वो स्पैशल प्रोविजन बना सकते हैं, जहां पर एडवान्समेंट हो सोशली और एकोनॉमिकली बैक्वर्ड क्लासेज का, जो सोशली और एकोनॉमिकली बैक् अब बात करते हैं, सेकंड कॉंस्टिटूशनल अमंडमेंट, कब देखने को मिला दूसरा संशोधन, 1952 में, फिर यहां पर बात की गई है कि यहां रिजेस्ट किया, स्केल ओफ रिप्रेजेंटेशन, अब क्या था, जनसंख्या पढ़ रहे थी, तो लोग सभा में एक थर्ड कॉंस्टिटूशनल अमंडमेंट देखने को मिला, 1954 में, यहां पर पार्लियमेंट को यह पावर दी गई, कि यह प्रोडक्शन, सप्लाइ और डिस्ट्रिबूशन जो है, फूर्ट स्टफ्स का, जितने भी खार्दी सामागरी है, कैटल फॉर्डर, रौ कॉटन, कॉ यहां पर क्या किया, एक कमपेंसेशन जो है, जो कि कमपलसरी एक्विजिशन ऑफ प्राइवेट प्रॉपर्टी, प्राइवेट प्रॉपर्टी को अगर जब सरकार एक्वायर करती है, तो उसके लिए अगर कमपेंसेशन दिये जाते हैं, तो उसको कोड की स्कूरूटिनी स से बाहार रखा यह बात की जा रही है अब बात करते हैं फिफ्ट अमेंडमेंट की जो कि देखा हमने 1955 में ही यहां पर प्रेसिटेंट को एक पावर दी गई कि वह एक फिक्स टाइम लिमिट सेट करें स्टेट लेजिसलेचर के लिए अगर सेंट्रल कोई लेजिसलेशन बनात ही है जिसमें की स्टेट का एरिया पाउंट्री या फिर नाम वगेरा जो है वो अगर बदले जाते हैं यह इसमें कोई बदलाव होते हैं तो स्टेट अगर उसमें अपना कोई पॉइंट ओफ्यू रखना चाहती है तो उसके लिए फिक्स टाइम लिमिट सेट किया गया यह फिक्स हुआ फिफ्ट अमेंडमेंट में अब बात करते हैं इस इंट्रेट ट्रेड और रिस्ट्रिक्टिट सेट्स पावर इन दिस रिकार्ड यहां पर स्टेट जो है यूनियन लिस्ट में जो सब्जेक्ट रखे गए उसमें सेंटर की पावर बढ़ा दी गई और स्टेट की पावर कम कर दी गई ऐसा हुआ सिक्स अमेंडमेंट नाइंटीन फिफ्टि सेक्स में ओके सेवंथ कॉंस्टिटूशनल अमेंडमेंट की अगर बात करें तो इस अमेंडमेंडमेंड के त्रू इस संशोधन के तहद स्टेट रियॉर्गनाइजेशन कमीशन बनाये गया आपको पता होगा कि हमारे देश में जो राज्य थे वो भाशाओं के हिसाब से बनने चालो हुए तो उसके लिए स्टेट रियॉर्गनाइजेशन कमीशन ने रिकमेंडेशन दी थी तो उसका जो गठन है वो इसी समय देखने को मिला अगर दो या दो से जादा राजी हो जाते हैं तो उनके लिए एक कॉमन हाई कोट बनाने की बात की गए फिर अबॉलिशन ओफ एग्जिस्टिंग क्लासिफिकेशन ओफ स्टेट इंटो फोर केटेगरीज अब यहाँ जो स्टेट बनाने की बात की जा रही थी उनको पार्ट चार भागों में डिवाइड किया गया पार्ट A, B, C and D और रिय और्गनाईज किया उन्हें 14 स्टेट और 6 यूनियन टेरिटरीज में एक्स्टेंड किया जूरिडिक्शन हाई कोट का यूनियन टेरिटरीज में अब यहां बात की गई है additional और acting judges जो हाई कोट के हैं उनके भी appointment की बात इस amendment के तुरू इसमें रखी गई, सम्विधान में रखी गई एथ amendment act आया 1960 में, आठवा शर्शोधन जो था 1960 में देखने को मिला क्योंकि देखिए, original constitution में SCST, special representation of Anglo-Indians इन सब के reservation के बात की गई थी लोगसभा और state legislative assembly में, लेकिन यह सिर्फ था 10 सालों के लिए इसे और 10 साल आगे बढ़ा दिया गया, up to 1970 तक के लिए फिर 1960 में ही एक और 9th amendment देखने को मिला जो की secession of Indian territory जो की बेरुबारी एक जगह का नाम है West Bengal में बेरुबारी union को पाकिस्तान बेरुबारी की जो territory है उसे पाकिस्तान को देने की बात की गई यहाँ पर इंडो-पाकिस्तान agreement हुआ 1958 में उस समय बांगलादेश जो है वो पाकिस्तान हुआ करता था तो उससे सबसे आप समझ सकते हैं फिर 10th constitutional amendment आया 1961 में जिसमें की दादर और नागर हवेली उसको Indian union में एड किया गया इंकॉर्पोरेट किया गया 11th amendment act 1961 में हमें देखने को मिला 11 संशोधन जिसमें की election जो है vice president का उसके उसमें बदलाव किये गये जिसमें की एक electoral college बनाने की बात की गई ना कि joint meeting होनी चाहिए दोनों houses जो है पार्लियमेंट की उसमें पहले हुआ करता था कि दोनों जो पार्लियमेंट है वो joint meeting करेंगे फिर vice president का election होगा यहाँ पर बात की गई है आगे कि यह जो election होगा president और vice president का उसे इस basis पर नहीं challenge किया जा सकता कि यह जो electoral college है उसमें अगर कोई vacancy हो तो तो यह जब select करेंगे election होगा तो यह जो electoral college है उस पर कोई यहाँ पर question नहीं कर सकेगा यह बात कहीं जा रही है फिर 12 constitutional amendment 1962 में देखने को मिला बारवा संशोधन जिसमें की गोवा दमन एंड दियों को इंडियन union में एड़ किया गया 13th amendment act है 1962 में अब यह यहाँ पर बात कर रहा है status दिया गया special status नागलेंड को और इसके लिए special provision जो है स्वरी यहाँ पर नागलेंड को state का दर्जा दिया गया और उसके लिए special provision की भी बात कहीं गयी है फिर 14th constitutional amendment देखने को मिला 1962 में जिसमें पॉंडिचेरी जो है पुड़ुचेरी जिसे हम कहते हैं वो उसे इंडियन union में एड़ किया गया बात किरते हैं 15th constitutional amendment act 1963 1963 में पंद्रवां संशोधन देखने को मिला जिसमें की retirement age of high court judges बढ़ा दी गई 60 से 62 years कर दी 16th amendment act 1963 में देखने को मिला उसी साल जहां पर sovereignty और integrity जो है tag of India इन सब के लिए जो यहां पर oath और reformation होती है उसमें sovereignty और integrity को add किया गया तो आप यह याद रख सकते हैं the market value of land is paid as compensation जब तक कि आप किसी की personal cultivation land अगर ले रहे हैं उसकी market value को compensation नहीं दे रहे हैं उतना ही जितना की market value है तब तक आप वो किसी की land जो है वो acquire नहीं कर सकते specially यह जो cultivation land है ओके आगे बात की जा रही है 18th amendment act 1966 की 1966 में ही 19th और 20th amendment देखने को मिले हमें तो यहां पर सबसे पहले 18th में देखें तो यहां पर इसने clear किया power of parliament to form new states also include power to form new states or union territory by uniting a part of state or union territory to another state or union territory कहने का मतलब यह है कि जो parliament की power है किसी को state को नए state को बनाने की या किसी और state के साथ जोड देने की यह सारी चीजें जो हैं बात में add की गई नया state बनाना सिर्फ एक तुकड़ा अलग कर देना नहीं होगा अगर दो state को मिला कर एक state बनाया जा रहा है तो उसकी भी power यहां पर रखी गई बात में बात की जा रही है 19th amendment act जिसमें की तो पहले जो election tribunals हुआ करते थे उन्हें हटा दिया गया और यह जो election से related जितने भी प्ली है उनको सुनने का जो power है वो high court के उपर दे दिया गया फिर 20th amendment टेकने को मिला इसमें क्या किया गया जो district judges है उतर प्रदेश में उनका appointment जो है वो declare कर दिया गया था void supreme court के द्वारा अब इस appointment को यहां पर valid करार दिया गया है 20th amendment में आगे देखते हैं 21st amendment act 1967 के अगर बात करें तो यहां पर सिंधी language को 15th language बनाया गया था 8th schedule के अंदर हमारे समविधान में total कितने 8 schedule ते पहले जो के बात में हो गए 12 तो 8th schedule में जो languages की बात करते हैं हम तो उसमें सिंधी को include किया गया 22nd amendment act 1969 अब यहां पर बात की जारी है facilitated creation of new autonomous state of Meghalia within the state of Assam तो Assam से अलग करके यहां पर within कहा गया है आसाम के अंदर ही मिखाले को एक autonomous state का दर्जा दिया गया था यहां पर पूर्ण राज्य का दर्जा नहीं दिया गया था कि आपको याद रखना है फिर बात की जारी है 23rd amendment act 1969 की 1969 में ही यह amendment देखने को मिला संशोधन जिसमें की reservation जो है S.E.S.T.S. का जो कि हमने पहले देखा था जो कि 10 साल extend हुआ था उसे और जादा अगले 10 सालों के लिए बढ़ा दिया गया जो की कर दिया 1980 तक के लिए फिर आगे बात करते है 24th constitutional amendment act जो की देखने को मिला हमे 1971 में अब यह 24 संशोधन जो है इसमें क्या कहा गया है affirmed the power of parliament to amend any part of the constitution including fundamental right यहाँ पर एक तरीके से foundation create कर दिया गया आगे जो एक major amendment हमें देखने के वो मिलेगा यहाँ पर क्या बात की जा रही है कि बोला जा रहा है कि जो parliament है उसके पास power है कि वो संविधान के जो fundamental rights है part 3 में जो रखे गए हैं उनके उन्हें वो amend कर सकती है उनमें संशोधन कर सकती है parliament उसके पास इतनी power है इसमें it made compulsory for the president to give assent to the constitutional amendment bill और यहाँ पर यह भी कहा गया कि president को यह compulsory है कि वो जितने भी constitutional amendment bill है वो उनको assent देना ही होगा उन्हें पास कराना ही होगा वो return नहीं कर सकते हैं तो यह कहा गया 24 संशोधन में 25th amendment act जो की देखने को मिला 1971 में ही तो यहाँ पर क्या किया गया है fundamental right to property उसे कम कर दिया गया provided that any law made to give effect to DPSP directive principles contained article 39b और c cannot be challenged on the ground of violation of rights guaranteed under 14, 19 and 31 इसके तहित बात किये जा रही है कि जितने भी laws है directive principles के article 13 और 19 के उन्हें इस तरीके से नहीं देखा जा सकता है कि वो उन fundamental rights जो है हमारे समविधान में है मूल भूत अधिकार उनका हनन कर रहे है तो ये चीज़ देखी गए हमने 25th amendment act में अब बात की जा रही है 26th amendment act 1971 की 1971 में हमें कितने एक, दो, तीन, चार amendment हमें देखने को मिले ठीक है आगे देखते हैं यहां बात की जा रही है अबॉलिशन औफ प्रिवी पर्स प्रिवी पर्स क्या है पहले जो राजा महराजा हुआ करते थे उनकी एक तरीके से पैंशन की बात की जा रही थी तो उसे हटा दिया गया अबॉलिश कर दिया गया प्रिवी जेस और फॉर्मर रूलर्स अगे बात की जा रही है कि कुछ यूनियन टेरिटरीस हैं वह अमेंडमेंट जो है और इस जो है वह पास कर सकती है इसके लिए उन्हें पावर दी गई है 28th amendment act 1972 यहाँ पर बात की गई है abolished special privileges to ICS officers यहाँ पर जो ICS officers है उनको special privileges जो मिलती थी उन्हें हटा दिया गया है और पार्लियमेंट को यह power दी है कि वो उनकी जो service condition है वो decide करेंगी 29th amendment act 1972 में 2 केरला acts on land reforms in 9th schedule add किया गया केरला के जो 2 act थे land reforms के अंदर उन्हें 9th schedule में add किया गया आगे देखते हैं 30th amendment act तीसवा संशोधन 1972 1972 का यह कहता है कि जो सुप्रीम कोर्ट में civil cases से related अगर आप अपील करते थे 20,000 रुपे देकर पहले कर सकते थे लेकिन अब जब law से related कुछ important question निकल कराएगा तब ही आप सुप्रीम कोर्ट में apply कर सकते हैं वरना इस provision को हटा दिया गया है अब बात करते हैं 31st amendment की 31st संशोधन तो यहाँ पर 1972 का यह आपको याद रखना है कि यहाँ पर लोग सभा की जो seat है पहले 525 हुआ करती थी उसे बढ़ा कर 545 कर दी गई है 525 से 545 कर दी गई है 32nd constitutional amendment act यहाँ पर special provision रखा गया है तेलंगाना के लिए 2014 में जो state तेलंगाना हमें निकल कर देखने को मिला तो वहाँ पर इसकी demand जो है काफी समय से चल रही थी लेकिन यहाँ पर special provision दिया गया था 1973 में तब यह state नहीं बना था 33rd amendment act की बात करें तो यह बात करता है कि जब member of parliament resign देते हैं या फिर state legislatures जो है अगर वो resignation देते हैं speaker या chairman को तो यह तभी accept किये जाएंगे जब speaker या chairman satisfied होंगे कि यह जो resignation है वो voluntary है और genuine है स्वेक्षा से दिये गए हैं और सचमुच वो दीना जाते थे तो यह speaker या chairman ही decide करेंगे 34th amendment act 1974 का यह कहता है कि यहाँ पर land tenure, land reforms act 20 और add किये गए हैं और यह रखे गए है 9th schedule में 35th amendment act 1974 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर protectorate status दिया गया था सिक्किम को उसे हटा दिया गया और फिर यहाँ पर status दिया गया associate state of Indian union का सिक्किम तब राज नहीं था फिर 10th schedule add किया गया और यहाँ पर terms and conditions रखी गई association of सिक्किम के लिए Indian union में शामिल करने के लिए फिर आगे चलकर 36th constitutional amendment act आया 1975 पर जहाँ पर सिक्किम को पूर्ण राज्य का दरजा दे दिया गया और यह जो 10th schedule है हमें पता है वो आज की date में anti defection के लिए रखा गया है तो उस समय इसे delete कर दिया गया हटा दिया गया 37th amendment act 1975 के अगर बात करें तो यहाँ पर legislative assembly और council of minister union territory of अरुनाचल प्रदेश के लिए रखे गये उस समय अरुनाचल प्रदेश जो था वो union territory था ना कि राज्य था तो यहाँ पर legislative assembly की पात की गए 37th amendment act में अब बात करते हैं 38th amendment act अर्थिस्वा संशोधन यहाँ पर president को power दी गई कि वो अलग-अलग situation पे अलग-अलग matter grounds को लेकर simultaneously मतलब एक साथ emergency लगा सकते हैं यह power president को दी गई और यह वही time था जब हमारी country में emergency लगी हुई थी 90th amendment act की अगर बात करें sorry 39th amendment act उसकी अगर हम बात करें तो यहाँ पर dispute, president, vice president, prime minister, speaker से related कोई भी जो dispute होंगे उसको judiciary से बाहर रखा गया है कि मतलब इसको जो judicial review होगा वो नहीं किया जाएगा और यह तभी decide होंगे जो parliament जो है वो एक authority decide करेंगी वही इस matter पर चर्चा करेंगे 40th amendment act की बात करें, 40th संशोधन तो यहाँ पर parliament को empower किया गया कि वो time to time बताएंगी कि जो territorial waters है उनकी limits क्या है, continental shelf, exclusive economic zone, maritime zones, इनकी जो limits है वो क्या है यह parliament decide करेंगी time to time और वही declare करेंगी 41st amendment act 1976 की अगर हम बात करें तो इसने state public service commission और joint public service commission के जो members है उनकी age limit बढ़ा कर, sorry, retirement age limit बढ़ा कर 60 से 62 कर दी 42nd constitutional amendment act 1976 काफी जादा important है 42वा संशोधन 1976 का, इसे mini constitution भी कहते हैं इसे effect में लाया गया था सोवर्ण सिंग कमिटी के recommendations पर तीन नए शब्द जोड़े गये, सम्विधान का जो preamble है उसमें socialist, secular, integrity ये तीन नए शब्द जोड़े गये fundamental duties जो है वो यहाँ पर add की गई part 4A में president को यहाँ पर bound की आ गया advice of the cabinet पे जो cabinet होगी उसकी जो भी advice होंगी president उसे मानने के लिए बात दी होंगे फिर यहाँ पर जो तीन नए डिरेक्टिव प्रिंसिपल्स हैं वो भी जोड़े गई equal justice की बात की गई, free legal aid की बात की गई, participation of workers in the management of industries ये तीन नए चीज़ें डिरेक्टिव प्रिंसिपल्स में रखी गई आगे दिखते हैं यहाँ पर state list से 5 subjects को shift किया गया concurrent list में, वो कौन कौन से थे, education, forest, protection of wild animal and birds, weights and measures, administration of justice, constitution and organization of courts except the supreme court and high court, supreme court और high court का जो organization है उसके अलाबा बाकी के जो courts होंगे, district courts वगेरा उसे shift किया गया concurrent list में, इसके तहत, center को यह power दी गई कि वो armed forces को किसी भी state में वहाँ पर deploy कर सकती है ताकि अगर ऐसी कोई law and order की grave situation बनती है तो जैसा कि हमने अभी recent case दिखा था, Jammu and Kashmir का तो 43rd Amendment Act 1977 में देखने को मिला जिसमें jurisdiction of supreme court and high court for judicial review and issue of rights वो चीज़े restore कर दी गई पहले यह जो रोकी गई थी तो judicial review और issues of rights को तो पारा यह restore की गई इस jurisdiction को restore कर दिया गया 43rd Amendment के तहत 44th Amendment Act 1978 जो 44वा समशोधन है 1978 का उसके तहत कई सारे जो provisions थे 43rd Amendment के उन्हें बदले गए थे वहाँ पर एक बद यह थी कि President जो थे वो बाध्य थे Cabinet की जो भी advice होगी उन्हें मानने के लिए लेकिन यहाँ पर President को इतना empower किया कि वो Cabinet की जो advice है उसको reconsideration के लिए भेज सकते हैं लेकिन यह reconsider होने के बाद जो advice है वो binding होगी President पर फिर यहाँ पर internal disturbance जो term है National Emergency के लिए उसे हटा कर armed rebellion कर दिया गया आगे बात की गई है कि जो President है वो National Emergency अगर declare करते हैं तो उन्हें return recommendation मिलनी चाहिए Cabinet से तभी National Emergency से declare होगी फिर यहाँ बात की गई है कि जो right to property है पहले fundamental right हुआ करता था इसे हटा दिया गया और इसे सिर्फ और सिर्फ legal right बना दिया गया तो यह right to property fundamental list से delete हो गए और यहाँ पर इसे legal right बना दिया गया 45th amendment act 1980 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो बात की जाती है SCSTS को reservation देने के लिए लोग सभा और state legislative assemblies में साथी साथ Anglo Indians की representation की जो बात की जाती है उसे और जादा दस सालों के लिए बढ़ा दिया 1990 तक के लिए यह कर दिया गया 46th amendment act 1982 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर state governments को enable किया कि जितने भी लूप होल्स है उन्हें वो fix करें loss related और sale tax के जो dues रह गये है इन सब से related यह जो लूप होल्स है उन्हें यह प्लक करें फिर 47th amendment act 1984 में देखने को मिला इसमें 14 land reform act जो की अलगलग state से related है उन्हें 9th schedule में रखा गया 48th amendment act 1984 इसमें facilitate किया कि जो president rule पंजाब में लगा हुआ था उसे और सादा एक साल तक के लिए extend कर दिया गया without meeting two special conditions दो special conditions जो इसमें मानने होती हैं उन्हें भी नहीं ध्यान में रखा गया और इसे extend कर दिया गया 49th amendment act 1984 यहां पर constitutional sanctity provide की गई autonomous district of council इन त्रिपरा को त्रिपरा को यहां पर special provision के तहत रखा गया 50th amendment act 1984 यह कहता है कि जो parliament है वो fundamental rights of कुछ जो intelligence organization है telecommunication system है armed forces की और intelligence organization की उन्हें restrict कर सकती है आपको पता होगा fundamental rights जो है हमारी जो आम जान नागरिक हैं उनके अलग होते हैं और armed forces intelligence organization के थोड़े कम होते हैं यह जीज़ आपको पता होगे fundamental rights के chapter में clearly mentioned है फिर 51st amendment act 1984 की यहां पर बात करें तो reservation of seats in लोकसभा for STs in मेखाले, अरुनाचल प्रदेश, नागरलांट, मिजोरम और legislative assemblies of मेखाले and नागरलांट की बात कर रहा है 52nd amendment act 1985 काफी जादा important है यहां पर anti-defection law की बात की जा रही है जिसमें की member of parliament, state legislatures को disqualify किया जा सकता है on the ground of defection आयाराम, गयाराम वाला case सुना होगा आपने कि अगर कोई member जो है किसी एक party से select होकर आता है elect होकर, sorry, elect होकर आता है तो वो किसी और party को अगर join कर लेता है तो वो defection की case में उसे disqualify किया जा सकता है तो इसका provision जो है वो 10th schedule में रखा गया हमारे सम्विधान में फिर 53rd amendment act 1986 की अगर बात करें तो यहाँ पर special provisions रखे गए है मिजोरम के लिए और यहाँ पर strength fix करी गई है assembly के लिए minimum 40 members, ओके? 54th amendment act 1986 इसकी अगर हम बात करें तो यहाँ पर Supreme Court और High Court के जो judges हैं उनकी salaries पढ़ा दी गई साथ ही साथ Parliament को यह power दी गई कि वो आगे किसी ordinary laws की तहट इसे बदल सकती है 55th amendment act 1986 यहाँ पर special provision अरुनाचल प्रदेश के लिए रखा गया और assembly के minimum strength 30 members fix की गई 56th amendment act 1987 की अगर बात करें तो यहाँ पर 58th amendment act 1986 यहाँ पर authoritative text जो है constitution के हिंदी language में उन्हें same legal sanctity provide की गई हिंदी वर्जन का जो constitution है हिंदी वर्जन का जो हमारा ग्राउंड ओफ internal disturbance यह जीज यहाँ पर कही गई है 60th amendment act 1988 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो सीलिंग है taxes on professions, trade, callings, employment को बढ़ा कर 250 पर एनम से 2500 पर एनम कर दिया गया 61st amendment act 1989 की अगर हम बात करें तो यहाँ पर voting age को reduce करके 21st year से 18 years किया गया लोगसभा और state legislative assembly के लिए यह काफे important है यह आपको याद रखनी है 61st amendment act जिसके तहट voting rights जो है 21 साल से घटा कर 18 साल करती गई थी 62nd amendment act 1989 की अगर बात करें तो यहाँ पर reservation of seats for SEs and STs और special representation for Anglo-Indians, लोगसभा, state legislative assembly को और बढ़ा दिया गया अगले 10 सालों के लिए तो आप कुछ इस तरीके से ट्रिक से याद कर सकते हैं कि 89 में 10 सालों के लिए बढ़ाया तो 2000 तक कर बात की गई है जो पंजाब से related एक प्रोवेशन रखा गया था इमर्जेंसी प्रोवेशन के लिए 59th amendment act 1988 में उसे हटा दिया गया है और यहाँ पर वह बाकी जो state हैं उसकी तर्ज पर ही प्रोवेशन रखे गए हैं फिर 64th amendment act 1990 के अगर बात करें तो प्रेसिडेंट रूल जो है पंजाब में वह पीरिड ओफ three years six months तीन साल और छे महिने के लिए एक्स्टेंड किया जा सकता है यह कहा गया 65th amendment act 1990 यहाँ पर ऐसी स्टी के लिए जो एक special officer हुआ करते थे उसे हटाकर एक multi-member national commission बनाने की बात की गई है किसमे 65th amendment act में काफे important है याद रखिएगा अब बात की जारी है 66th amendment act की यहाँ पर 55 और land reforms act अलग-लग states के लिए 9th schedule में रखी गए फिर 67th amendment act 1990 के बात करें तो प्रेसिडेंट रूल जो पहले हमने देखा वही पंजाब के लिए total period of four years चार साल के लिए किया जा सकता है यह बात यहां पर रखी गई है वही चीज आगे चलकर 1991 में पात साल के लिए कर दी गई वह किसके द्वारा 68th amendment act के द्वारा 69th amendment act 1991 यहां पर special status दिया है 69th amendment act 1991 अब बात करते हैं सत्तरवे संशोधिन की 70th amendment act 1992 यहां पर जितने भी legislative assemblies डेली और पोड़ुचेरी यह दोनों union territory हैं लेकिन इनकी legislative assemblies भी हैं तो इन्हें प्रेसिटेंट के election में जो electoral college होते हैं जो की election के दौरान पार्टेसिपेट करते हैं उसमें शामिल करने की बात की गई वैसे बाकी जो union territories हैं वो शामिल नहीं होती हैं यह आपको पताई होगा तो यह किसके द्वारा किया गया 70th amendment act 1992 के द्वारा आगे बात की जा रही है 71st amendment act 1992 यहाँ पर कोंकरी मानिपूरी नेपाली language को 8th schedule में रखा गया तो आपको यह जीज याद रखनी है कि नेपाली जो language है वो भी 8th schedule में है तो यहाँ पर total number of languages scheduled languages बढ़कर कितनी हो गई 18th 72nd amendment act 1992 यहाँ पर STs के लिए reservation की बात की गई है legislative assembly of त्रिपुरा में 73rd amendment act 1992 काफी जादा important है इसके तहत हमारे देश में जो three tiers system है उसे सम्विधानिक मानिता दी गई granted constitutional status and protection जो पंचायती राज institutions है उन्हें protection दिया गया और सम्विधानिक मानिता दी गई इसके तहत इसमें amendment करके एक नया part चोड़ा गया सम्विधान में part 9 जिसक में title रखा गया the panchayats और यहाँ पर 11th schedule जो है वहाँ पर 29 functional items रखे गए और यह नया schedule add किया गया यह पंचायत के functions को define करने के लिए किया गया 74th amendment act 1992 यह भी काफे जादा important है इसके तहत सम्विधानिक मानिता और सुरक्षा दी गई अर्बन local bodies के लिए इसके तहत एक नया part join किया गया part 9A जिसका title है the municipalities फिर 12th schedule भी add किया गया जिसमें की 18 functional items हैं 18 functional items हैं municipalities के लिए 75th amendment act 1994 के अगर हम बात करें तो यहाँ पर rent tribunals पर establish करने की बात की गी है rent tribunals जहाँ पर rents related regulations, control और tenancy related जितने भी issues हैं जिसमें की rights, title और interest of landlords की भी बात की गई है और tenants की भी तो यहाँ पर rent tribunals establish करने की बात की गई 75th amendment act 1994 में यह जीज़ repeat हो गई है यहाँ पर आगे देखते हैं 70th, 76th amendment act 1994 यहाँ पर Tamil Nadu reservation act 1994 लेकर आया गया जिसमें की reservation के जो seats हैं educational institutions में और state services की जो post हैं उसमें यह जो reservation का percentage है वो 69% कर दिया गया नाइन्थ schedule में इसे रखा गया और judicial review से बाहरे से रखा गया और इसे रखा गया आगे आगे देखते हैं आगे देखते 1992 में जबकि सुप्रीम कोट यह कह चुके थे कि जो total reservation का जो percentage है S.E.S.D. के लिए O.V.C. के लिए वो 50% से ज़ादा नहीं होना चाहिए total फिर 77th Amendment Act के अगर हम बात करें 1995 में जो हमें देखने को बिला यहाँ पर promotion की बात की गई है promotion में reservation की बात की गई है government jobs के लिए S.E.S.D.s और S.E.S.D.s के लिए यहाँ पर जो सुप्रीम कोट का इसके पहले जो judgment था reservation को लेकर उसे nullify कर दिया गया उसे नकार दिया गया और यहाँ पर promotion में भी reservation देनी की बात रखी गई 77th Amendment Act 1995 में 78th Amendment Act 1995 की अगर बात करें तो यहाँ पर 27 और Land Reforms Act कई स्टेट्स के लिए 9th schedule में और जादा एड़ किये गए तो टोटल इनकी जो संख्या है वो 282 पहुँचके और यह last entry हमने 284 की देखी 79th Amendment Act 1990 यहाँ पर जो reservation है SCST के लिए special representation Anglo-Indians का लोगसभा और state legislative assemblies में तो इनका जो period है और 10 years के लिए बढ़ा दिया गया 10 साल के लिए इसके पहले भी हमने कई बार देखें कि यह जो period है वो 10-10 सालों के लिए बढ़ाया जा रहा है 88th Amendment Act 2000 के अगर हम बात करें तो यहाँ पर alternative scheme devaluation इसके तहट revenue किस तरीके से शेयर होगा center और state के बीच में इसकी बात यहाँ पर रखी गई है यह किसके basis पर होगी यह recommendation दी गई 10th Finance Commission के द्वारा जिसमें यह कहा गया कि जो total income है obtained होगी central taxes और duties से उसका जो 29% है वो distribute होगा states के बीच में तो यहाँ पर यह चीज जो है GST आने के बाद काफी साथा बदल गई है वो चीज भी हम आगे देखेंगे 81st Amendment Act 2000 के अगर हम बात करें तो यहाँ पर state को power दी गई है कि जितने भी unfilled reserved vacancies हैं एक particular year के लिए separate class of vacancies की दरगे से ही fill होनी चाहिए और यहाँ पर यह जो class of vacancy है उसे combine नहीं करना चाहिए बाकी other vacancies के साथ और यह जीज ध्यान में रखनी होगी कि जो ceiling है 50% of reservation यह limit जो है वो cross नहीं होनी चाहिए उस तरीके से यह vacancies fill की जाएंगी 82nd Amendment Act 2000 के अगर हम बात करें तो यहाँ पर SEs और SDs के लिए qualification जो qualifying marks होता है किसी भी government exam के लिए जहाँ भी reservation दिया जाता है उसमें relaxation देने की बात की गई या फिर यह जो standard of evaluation है उसे कम करने की बात की गई तो यह जो reservation promotion के basis promotion में भी दिया जाता है public services या central और state services में उसमें भी यह जीज गही गई है 83rd amendment act 2000 के अगर बात करें तो यहाँ पर पंचायत में जो अरणाजर प्रदेश के पंचायत है वहाँ पर SEs को reservation देने की ज़रूरत नहीं है यह बात की गई है क्योंकि वहाँ की जो total population है वहाँ पर tribal से जाता है और वहाँ कोई SEs नहीं है 84th amendment act 2001 के अगर हम बात करें तो यहाँ पर readjustment of seats लोकसभा और legislative assemblies के लिए इसे ban कर दिया गया है अगले 25 सालों के लिए तो यह 2001 में किया गया था इसलिए कहने का मतलब यह हो जाएगा कि जो लोकसभा और state legislative assembly की जो seats का जो ratio maintain किया जाता है population के basis पर उसे fix कर दिया गया है 2026 के लिए तक के लिए और यहाँ पर यह किस के basis पर है 1991 के census के basis पर ऐसा इसलिए भी कहा किया गया है ताकि जो population को limit करने की जो measures है वो उनको थोड़ा बढ़ावा मिल सके और हम population limit कर सके 85th Amendment Act 2001 यहाँ पर बात की गई है consequential seniority की promotion की cases पर promotion की cases पर जब अगर reservation मिलता है तो वो seniority के basis पर हो यह बात यहाँ पर कही गई है और यह कब से लागो होगा 1995 से retrospective effect से यह लागो होगा ऐसी बात यहाँ पर कही गई है 86th Amendment Act 2002 काभी जादा important है क्योंकि इसके तहत elementary education को fundamental right बनाया गया और आपको पता होगा कि fundamental rights जो है बाकी rights से बाकी अधिकारों से बिलकुल अलग होते हैं newly added article 21A यहाँ पर नया article 21A यहाँ सम्विधान में चोड़ा गया जिसके तहत यह बात की जारी है कि state को free और compulsory education प्रोवाइड करना होगा हर एक बच्चे को 6 साल से 14 साल की age limit के जितने भी बच्चे हैं उन सभी को यहाँ पर article 45 DPSP का जो है उसमें भी बदलाव किये गए और यहाँ पर बात की गई कि state को यहाँ पर early childhood care और education जो है उसे promote करना होगा 6 साल से कम आयों के बच्चे को भी और यहाँ पर एक नई fundamental duty article 51A यहाँ पर सम्विधान में रखा गया जिसमें की यह बात कही गई कि हर एक नाखरिक जो है भारत के जिनके parents, guardians जो है उनको opportunity provide करनी होगी अपने बच्चों को जो भी education related field में जिसमें की जो की 6 साल से लेकर 14 साल के उम्र के हैं तो यहाँ पर यह fundamental duty भी बनाए गई, DPSP में भी बतलाव किये गई और elementary education को fundamental right भी बनाया गया part 3 में जो कि हमारे fundamental rights हैं तो यह काफे important act है, 2002 में आया था 86th amendment act जो यह आपको याद रखना है 87th amendment act 2003 इसमें बात की गई है कि जो territorial constituencies होती है, एक constituency की जो territory होती है उसमें readjustment और rationalization की बात की गई, जिसमें की यह कहा गया कि 2001 के census के हिसाब से इन्हें readjust करने की जरूरत है इसके पहले क्या हुआ था कि जो 84th amendment act था, उस पे 1991 के census के basis पर यह territorial constituency जो है उन्हें readjust किया गया था, अब 88th amendment act 2003 का क्या कहता है, यहाँ पर service tax के लिए provisions रखे गए article 268A में, taxes जो है, services में उन पे center tax लगाती थी, लेकिन इसको जो collection है, appropriation है, वो center और state दोनों साथ में मिलकर लगाएंगी, जैसा की parliament decide करेगी और यह GST आने के बाद इन सब में changes आ गए, अब बात करते हैं, 89th amendment act की, 2003 में आया था यह भी, इसमें दो अलग-अलग separate bodies बनाने की बात की गई, National Commission for Schedule Cast and Tribes के लिए जिसमें नाम रखा गया, National Commission for Schedule Cast, Article 338 के तहत, National Commission for Schedule Tribes, 338A के तहत इन्हें रखा गया और दोनों जो bodies हैं, उसमें एक chair person होगा, एक vice chair person होगा, और तीन और members यहाँ पर होगे तो यह दोनों bodies जो हैं, वो separate कर दी गई, और इनको appoint किया जाएगा प्रेसिडेंट के द्वारा 90th Amendment Act, 90 तो यह 2003 में यह भी तेखने को मिला, इसमें क्या कहा गया है, कि जो schedule tribes हैं, और non-schedule tribes हैं, बोडो लैंड territorial area के उनके लिए representation की बात की गई, असम legislative assembly में, इसे किसके तहत, आर्टिकल 332-6 के तहत, यह बात रखी गई है, 90th Amendment के तुरू, ओके 91st Amendment Act 2003, यह भी काफे important है, यहाँ पर बात की जा रही हैं, कि जो number of ministers हैं, including prime minister, यह चीज़ याद रखेगा Central Council of Minister में, यह चीज़ जो है, 15% से जादा total strength of लोगसभा नहीं होनी चाहिए, मान लीज़े कि लोगसभा में 500 members हैं, तो उसके जो 15% होगा, उससे जादा, यहाँ पर Council of Ministers जो हैं, वो नहीं हो सकते हैं, यही चीज़ सेम अपलाए होगी, लेजिसलेजर के लिए भी, तो Council of Ministers, including Chief Minister, यह total number जो है, 15% से जादा नहीं होना चाहिए, यह जीज़ यहाँ पर कही गई है, और हाँ, यहाँ पर यह जो number of Ministers हैं, including Chief Minister, किसी भी स्टेट में, यह 12 से कम भी नहीं होने चाहिए, यह बात की जा रही है, आर्टिकल 164, 1A के तह फिर बात कई गई है, 10th schedule की, जो कि Anti-Defection Lock के बारे में बात करता है, यहाँ पर एक छूट दी गई है एक मामले में, कि अगर एक तिहाई सदर से किसी भी legislature में, पार्टी के, वो अगर कट कर किसी और पार्टी में जा रहे हैं, तब उस case में उसे Anti-Defection नहीं लागू होगा, यहाँ पर एक protection यहाँ पर दिया गया है, तो यह defectors जो हैं उस case में बच जाएंगे, 92nd Constitutional Amendment Act, 2003, यहाँ पर बात की जा रही है कि जो 8th schedule है, वहाँ पर 4 और नई भाषाएं रखी गई, यह कौन-कौन सी थी, बोडो, डोगरी, डोगरी भी जिसे हम क्या सकते हैं, मैथली और स अंधाली, यह चार भाषा हैं, जो schedule languages हैं, उसमें एड की गई, तो यह constitutionally recognized languages होती है, जिनने सम्विधान के द्वारा recognize किया गया है, यहाँ पर अब total भाषा जितनी है, वो कितनी हो गई, 22 हो गई, फिर यहाँ पर बात की जा रही है, 93rd Amendment Act, 2005 की, यहाँ पर state को, राज्यों को यह power दी गई है, कि वो special provisions बना सकते हैं, socially, educationally, backward classes के लिए, या फिर schedule cast और schedule tribes के लिए, educational institutions, या फिर private educational institutions भी हैं, उनके लिए भी यह special provisions बना सकते हैं, चाहे वो state के द्वारा funded हो या ना हो, except for minority educational institutions, जितने भी minorities के द्वारा run किये जाते हैं, institutions, वहाँ उनको छोड़कर, वो एक exception है, यह कहाँ पर रखा गया है, clause 5 in article 15, अब यहाँ पर बात की जा रही है, कि जो supreme court का judgment था, इनामदार case में, 2005 का जो, उसे यहाँ पर nullify कर दिया गया, मतलब हटा दिया गया, जहाँ पर apex court जो है, वो उन्होंने यह कहा था, कि जो reservation policy है, minority और non-minority, unaided privileges college के लिए, वहाँ पर state जो है, वो यह कोई अपना role imposed नहीं कर सकती है, वहाँ पर कोई provisions state जो है, राज्य अपने नहीं बना सकते है, यहाँ तक कि court ने यह भी declare किया था, कि जो reservation होगा, private, unaided educational institute में, वो unconstitutional करार दिया जाएगा, तो अब इस provision को nullify कर दिया गय और यह provision यहाँ पर 93rd amendment act 2005 के तहत रखा गया, ओके, आगे बात करते है, 94th amendment act 2003, sorry 2006, यहाँ पर बिहार को जो एक obligation था, कि एक tribal welfare minister जो है, वो उनको रखना जरूरी है, उन्हें बनाना जरूरी है, तो यह obligation से यहाँ पर उन्हें free कर दिया गया, और यह provision जारकंड और 36 गड़ के लिए भी लागो हुआ, यह provision अब रखा गया है सिर्फ मधिप्रदेश के लिए और ओरीसा के लिए, यहाँ पर यह किसके तहतों का 1641 के तहत आर्टिकल, 95th amendment act 2009 के अगर हम बात करें, तो जो reservation of seats for SCSTs और representation of Anglo-Indians जो की हर 10 सालों के लिए बढ़ाया जारा था, उसे और जादा बढ़ाकर अब 2020 तक कर दिया गया था, आर्टिकल 334 के तहत, ठीक है, 96th amendment act 2011 के अगर बात करें, तो यहाँ पर ओडिया की जो spelling है, वो change की गई है, पहले spelling आर से थी और यहाँ पर ओडिया कर दिया गया है, तो जो 8th schedule है, वहाँ पर language है, ओडिया प्रोनाउंस किया जाएगा 97th amendment act 2011 के अगर बात करें, तो यहाँ पर constitutional status और protection प्रोवाइट किया गया है cooperative society को, जिस सरीके से हमने देखा पंचायती राज, municipalities को यह provisions special constitutional status समिधानिक दरजा तो दिया गया है, वो यहाँ पर cooperative society के लिए भी बनाया गया, किसके तहत, 97th amendment act 2011 के तहत, यहाँ पर cooperative society पे, यह पहले बतो देखें, तीन changes किये गया है constitution में, वो कौन-कौन से है, पहला यह है कि cooperative society को fundamental right में रखा गया है, article 19 में यह रखा गया है, फिर बात किये जारी है कि जो TPSP है, उसमें promotion of cooperative society 43B के तहत रखा गया है, यहाँ पर नया एक part add किया गया है 9B, समविधान में एक नया part add करके, title दिया है the cooperative society, जिसका article है 243 ZH से लेकर 243 ZT तक, 98th constitutional amendment act, 2013 में आया था, यहाँ पर बात की जा रही है कि जो governor है करनाटिका के, उनको यह power है कि वो कोई भी steps उठा सकते हैं develop करने के लिए हैदराबाद और करनाटिक रीजिन में, 99th constitutional amendment act, 2014 यह काफे important हो जाता है क्योंकि यह 2019 के prelims में भी पूछा गया है, तो यहाँ पर बात की जा रही है national judicial commission को establish करने की, 100th constitutional amendment act, 2015 के अगर बात करें, तो यह बात करता है land boundary agreement, जो कि इंटिया और बंगलादेश की है, उसके बारे में यह पात करता है 100th constitutional amendment act, जो कि आया था 2015 में, ओके, 101 constitutional amendment act, 2016 यह काफे important है क्योंकि इसके तहत हमारी country का जो taxation system है, उसमें काफे बड़ा बतलाव हमें देखने को मिला, especially indirect tax की हाँ पर बात की जा रही है, goods and services tax, यह कप picture में आया 8th September 2016 को, यहाँ पर 246A, 269A और 279A यह चीज़े आड की गई, यह articles आड किये गए constitution में, यहाँ पर 7th schedule को amendment किया गया, जिसमें की 3 list है, union list, state list और concurrent list, एक और list है, जिसके बारे में आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा, तो यहाँ पर entry 84 की बात की जा रही है, union list की, इसमें पहले आते थे tobacco, alcoholic liquors, narcotic drugs, medical, toilet preparation, यह सारी चीज़ें आती थी, amendment के बात, petroleum crude, high speed diesel, motor spirit, natural gas, aviation turbine fuel, tobacco, tobacco products, यह सब भी add किये गए, फिर आगे बात की जा रही है, जो entry 92 था, newspaper, advertisement से related जो भी चीज़े हैं, उसे delete कर दिया गया, और यह GST के अंडर में आ गया, 92 C service tax, यह भी delete कर दिया गया, union list से, entry 52, entry tax for sale in tax, यह भी delete कर दिया गया, यह चीज़ हमें जानना ज़रूरी है, कि जो entry 62 है, यहाँ पर tax on luxuries, including tax on entertainments, amusements, यह सारी चीज़ों के बारे में, यह जो taxes हैं, अब यह replace कर दिया गया है, entry 62, local government जो है, पंचायत, municipalities, regional council districts, यह सब यहाँ पर tax लगाएंगी, 102nd Constitutional Amendment Act, 2018, यहाँ पर constitutional status देने की बात की गया है, National Commission for Backward Classes के लिए, तो जो National Commission है यह, उस पर एक नया आर्टिकल 338B, यहाँ पर add किया गया है, जिसमें composition, function और various officers के बारे में बात कही गया है, नया एक आर्टिकल 342A, यह भी रखा गया है, जिसमें की president को यह power है, कि वो notify कर सकते हैं, जो list है, socially और educationally backward classes की, state और union territories से, वो यहाँ पर notify कर सकते हैं, president, ओके, 103rd constitutional amendment act, 19, 2019 का, जो की काफे important है हमें देखने को मिला, यहाँ पर fundamental right, आर्टिकल 15 और 16 में बड़े बदलाव किये गए, economically weaker section of the society जो है, उनके advancement के लिए 10% reservation, सरकारी नौकरियों में, college की seats में, यहाँ पर रखे गए हैं, और यह जो high income bracket के बाहर के लोग हैं, उन्हें यह पाइदा पहुचाने वाली हैं, तो इसके तहट, article 46 पे picture में निकल कर आता है, जो कि DPSP के बारे में हम बात करते हैं, डिरेक्टिव प्रिंसिपल के तहट, सरकार की यह जिम्मेदारी बनती है, कि जो educational और economic interest है, weaker section जो भी society के हैं, उनके यह protect करें, तो यह जीज़ भी हमें देखने को मिलती हैं, ओके? तो इस lecture में बस इतना ही, अगर आपको lecture पसंद आया, तो subscribe जरूर करें चैनल को, बेल आइकन जरूर दबाएं, ताकि आने वाले lectures की सभी notification आपके पास सबसे पहले पहुँचे, lecture like करना ना भूले, और अगर पसंद आया है, तो share भी करें अपने दोस्तों के साथ, ग्यान ब